हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का जो हम प्लान लेकर आए हैं वो है हमारा 20 फीट बाय इकतालीस फीट का नक्शा, यानी कि B twenty feet by forty one feet. Twenty feet हमारा इसका फ्रंट रहेगा और लंबाई जो रहेगी वो फोर्टी वन फीट रहेगी। इसकी आउटर वॉल जो हमने रखी है वो सिक्स इंच की रखी है, इनर वॉल भी हमने यहाँ पर सिक्स इंच की प्रोवाइड की है। ये पूरा प्लॉट साइज़ जो रहेगा ये हमारा 820 स्क्वायर फीट का प्लॉट रहेगा। गज में बात करेंगे तो ये हमारा इक्यानवे गज यानी कि 91 गज का प्लॉट रहेगा। इस पूरे प्लान के अंदर जो हमने कॉलम्स प्रोवाइड किए, मतलब टोटल कॉलम्स जो रहेंगे वो हमारे हैं 12 कॉलम्स। कॉलम साइज़ जो हमने प्रोवाइड किया है वो 9 इंच बाय 12 इंच का कॉलम साइज़ प्रोवाइड किया है। इस पूरे प्लान के अंदर हमने दो बेडरूम प्रोवाइड किए हैं, एक किचन है, आपका लिविंग एरिया है, ड्राइंग रूम हमने इसे प्रोवाइड किया है, आपकी car parking है और लॉन एरिया है। वीडियो की लास्ट में मैं आपको बताऊंगा इसका एक मंजिल बनाने में कितना खर्चा आएगा। पहले बात करते हैं इसकी डायमेंशंस की, तो स्टार्ट करते हैं इसकी car parking से। तो आप देख रहे हो ये इसका car parking का एरिया हमने यहाँ पर पूरा प्रोवाइड किया है। तो इसकी जो डायमेंशन रहेगी वो 14 फीट बाय नाइन नाइन फीट की रहेगी, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा 14 फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा 9 फीट रहेगा। तो यहाँ पर हमारी बड़ी कार इजीली पार्क हो जाएगी। यहीं पे हमने स्टेयर्स प्रोवाइड किए हैं, यानी कि थ्री फीट वाइड स्टेयर्स हमने यहाँ पर प्रोवाइड किए हैं। तो यहाँ से हम अपने फर्स्ट फ्लोर पर जाएंगे। स्टेयर्स हमने बाहर की तरफ इसलिए रखी है, अगर हम अपना फर्स्ट फ्लोर पर रेंट पर उठाना चाहते हैं तो ये इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर हमने एक छोटा सा लॉन प्रोवाइड किया है। इसका जो डायमेंशन हमने रखा है वो three feet six inch by four feet six inch का रखा है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा थ्री फीट सिक्स इंच रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा फोर फीट सिक्स इंच रहेगा। तो ये हमारा छोटा सा लॉन हो जाएगा। फिर बात करते हैं इस साइड आपको मिलेगा ड्राइंग रूम। आप देख सकते हो यहाँ पर हमने ड्राइंग रूम प्रोवाइड किया है। इसका जो डायमेंशन रहेगा वो ten feet by nine feet six inch का रहेगा, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा टेन फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा नाइन फीट सिक्स इंच रहेगा। तो ये हमारा ड्राइंग रूम हो जाएगा। तो जो भी हमारे गेस्ट आएंगे वो यहाँ पर बैठ सकते हैं। इसी ड्राइंग रूम के साथ हमने टॉयलेट प्रोवाइड किया है। ये सिर्फ हमारा टॉयलेट है। इसका जो डायमेंशन हमने प्रोवाइड किया है वो three feet six inch by five feet का दिया है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा थ्री फीट सिक्स इंच रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा फाइव फीट रहेगा। तो इस साइड हमारा वॉश बेसिन आ जाएगा, इस साइड हमारी टॉयलेट सीट आ जाएगी। इसका जो वेंटिलेशन हमने प्रोवाइड किया है वो यहाँ पर दिया है। तो टू फीट वाइड वेंटिलेशन हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया है, तो इसकी जो भी स्मेल होगी वो इस वेंटिलेशन के थ्रू पास आउट हो जाएगी। फिर बात करते हैं इस ड्राइंग रूम की विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है, तो फोर फीट फोर वो three feet six inch wide window हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है इस ड्राइंग रूम की। फिर हम चलते हैं अपने, हम्म, जैसे आप car parking से एंट्री करोगे तो आज आप, आप आ जाओगे अपने लिविंग एरिया में। तो आप देख सकते हो ये हमारा लिविंग एरिया है पूरा। इसका जो डायमेंशन रहेगा वो nine feet six inch by thirteen feet six inch का रहेगा, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा नाइन फीट सिक्स इंच रहेगा और इसकी लंबाई जो रहेगी यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा थर्टीन फीट सिक्स इंच रहेगा। तो यहाँ पर हमारा सोफा सेट आ जाएगा। आप चाहो तो यहाँ पर डाइनिंग टेबल भी डाल सकते हो। फिर हम किचन की बात करें तो यहाँ पर हमने किचन प्रोवाइड किया है। आप देख सकते हो यहाँ पर आपको किचन मिलेगा, पूरा किचन का स्पेस है। इसका जो डायमेंशन हमने दिया है वो nine feet six inch by five feet का दिया है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा नाइन फीट सिक्स इंच रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा फाइव फीट रहेगा। तो ये हमारा किचन हो जाएगा। इस किचन की विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखी है तो थ्री फीट वाइड विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। तो किचन की जो भी स्मेल होगी वो इस विंडो के थ्रू पास आउट हो जाएगी। फिर चलते हैं अपने बेडरूम की तरफ़। तो आप यहाँ पर देख रहे हो ये हमारा बेडरूम है। इस बेडरूम के साथ हमने अटैच टॉयलेट बाथरूम भी प्रोवाइड किया है। तो डायमेंशन की बात करें इस बेडरूम की तो 11 feet by 9 feet 6 inch का ये बेडरूम रहेगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा नाइन इलेवन फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा नाइन फीट सिक्स इंच रहेगा। तो यहाँ पर हमारा बेड आ जाएगा, यहाँ हमारा टीवी होगा, इस साइड हमारा वार्डरोब आ जाएगा। इस बेडरूम की विंडो हमने यहाँ पर ओटीएस से कनेक्ट कर रखी है। तो थ्री फीट वाइड विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है जो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है। फिर अटैच टॉयलेट बाथरूम की बात करें तो इसका जो डायमेंशन हमने प्रोवाइड किया है ये है हमारा four feet by six feet का, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा फोर फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा सिक्स फीट रहेगा। इसके वेंटिलेशन की बात करते हैं तो ये दो टू फीट वाइड वेंटिलेशन हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया है जो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है। तो इसकी जो भी स्मेल है वो इस वेंटिलेशन के थ्रू पास आउट हो जाएगी। फिर चलते हैं, बात करते हैं ओटीएस की। तो ओटीएस का जो डायमेंशन हमने प्रोवाइड किया है ये हमारा पूरा ओटीएस पोर्शन है। इसका जो डायमेंशन हमने प्रोवाइड किया है वो four feet by six feet का दिया है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हम हमारा फोर फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा सिक्स फीट रहेगा। तो ये हमारा ओटीएस हो जाएगा। इस ओटीएस में आने के लिए हमने यहाँ पर डोर प्रोवाइड किया है जो हमारे बेडरूम से होकर इस ओटीएस में आती है, ठीक है। फिर बात करते हैं अपने सेकंड बेडरूम की। तो ये हमारा सेकंड बेडरूम है। इसका जो डायमेंशन रहेगा वो 11 फीट बाय 9 फीट का रहेगा, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा 11 फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा 9 फीट रहेगा। तो ये हमारा बेडरूम हो जाएगा। इस बेडरूम के साथ भी हमने अटैच टॉयलेट बाथरूम प्रोवाइड किया है। आप देख सकते हो ये हमारा अटैच टॉयलेट बाथरूम है। इसका जो डायमेंशन रहेगा वो four feet by six feet का रहेगा, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा फोर फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा सिक्स फीट रहेगा। तो ये हमारा अटैच टॉयलेट बाथरूम हो जाएगा। इसका वेंटिलेशन हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया है, यानी कि टू फीट वाइड वेंटिलेशन है जो हमारे ओटीएस से कनेक्ट है। इसी तरह से इस बेडरूम की विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है, फोर फीट वाइड विंडो हमने यहाँ पर प्रोवाइड की है। तो ये था हमारा आज का 20 फीट बाय इकतालीस फीट का प्लान। अब मैं आपको बता दूं इसका एक मंजिल बनाने में जो लगभग आपका खर्चा आएगा वो कम से कम आपका एट लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेकर नाइन लाख, यानी आठ लाख से नौ लाख के बीच में आपका खर्चा आएगा एक मंजिल बनाने में। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मुलाकात होती है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।